नमस्कार मित्रो योगराजवाटी चैनल में आपका फिर से स्वागत है आज हम अपने जोवी जीवन में कुछ ऐसी चीजे बताते हैं जिनको करने से और जिनको खाने से फून रूट से स्वस्त रह सकते हैं जो आपके हमेशा देनिक जीवन में बहुती अच्छी उपयोगी चीजे हैं पानी में गुड डालिये बीत जाए जब रात सुबह छान कर पीजिये अच्छे हो हालात धनिया की पत्ती मसल बूंद नेन में डार दुखती आखें ठीक हो पल आगे दो चार उर्जा मिलती है बहुत पियें गुन गुना नीर कब्ज खतम हो पेट की मिट जाए पीर प्राते काल पानी पियें घूट घूट कर आप बस दो तीन गिलास है हर ओस्दी का बाप ठंडा पानी पियो मत करता कुर प्रहार करे हाज में का सदा ये तो बंटा धार भोजन करें धर्ती पर आलती पालती मार चवा चवा कर खाईये बैदन जहांके त्वार रात काल फल रस लो दुपहर लस्ची और छाच सदा रात में दूद पी सभी रोगों का नास प्राते दुपहर लीजिये जब नियमत आहार तीस मिनट की नींद लो रोग ने आवे दुआर घूट घूट कर पानी पियो रह तनाव से दूर ऐसी डीटी या मोटा पा होवें चकना चूट अर्थ्राइजिया होर्निया और अपेंडिक्स का त्रास पानी पीजे बैठ कर आवे न कभी ये पास रक्त चाप बढ़ने लगे तब मत सोचो भाई सोगंद राम की खाय के तुरंत छुड़ दो चाए सुबह खाये कुमर सा दोपहर यथा नरेश भोजन लीजे रात में जैसे रंक सुरेश देर रात तक जागना रोगों का जंजाल अपच आख के रोग संग तनवी रहे निडाल दर्द गहव फोडा चवन सूजन चोट पिराई बीस मिनट तक चुम्बक धरो पिरवा जाई हराई सत्तर रोगों को करे चूना हमसे दूर दूर करे ये बांजपन सुस्ती अपच हजूर भोजन करके जो ये केवल घंटा डेड पानी इसके बाद पी ये ओसडी का पेड अलसी तिल नारियल घी सरसों का तेल यही खाये नहीं तो हाग समझे फेल पहला इस्थान सेंधा नमक पहाड़ी नमक सुजान स्वेद नमक है सागरी ये जहर के समान एलमूनियम के पात्र का जो करते हैं उप्योग आमंत्रित करता सदा वह अड़तालीस रोग फल्या मीठा खाय के तुरंतने पीजे नीर ये सब छोटी आत में बनते विस्धर तीर चोकर खाने से सदा बढ़ती तन की सकती गेहु मोटा पीस ये दिल में वढ़े विरकती रोज मुलटी चूसिये कप बाहर आजाए बने सुरीला कंठ भी सब को लगता सुहाए भोजन करके खाये सौप गुर्ड अजमाइन पत्थर भी पच जाएगा जाने सकल जहान लोकी कारस पीजिये चोकर युक्त पिसान तुलसी गुड सेंदा नमक हिर्दे रोगों का करे निदान चैत महा में नीम की पत्ती हर दिन खावे जुर डेंगू और मलेरिया बारह मील भग जावे सौब और सौंतक वैजिये लेते नाक से जो स्वांस अल्पकाल जीवें वो जो मुक से लेते सास सीतम गरम जल से कभी मत करिये इश्नान घट जाता है आतंबल नेनन को नुकसान हेड़ दे रोग से आपको बचना है जो स्रीमान सुरा चाय या कोल ड्रिंक का मत करिये कभी पान अगर नहा में गरम जल से तनमन हो कमजोर नेनन की कमजोर हो नेनन की जोती कमजोर हो सक्ती घटे चहू और तुलसी का पत्ता जो करे हर दम में उपयोग मिट जाते हैं हर उम्र में तन के सारे रोग नमस्कार वित्रो हमने जो भी आपको बाते बताई हैं आप इनको अपने जीवन में यदि अमल लाते हैं तो हम रोगों से बहुत ही दूर रह सकते हैं और अभी तक आगने आप सब्सक्राइब करें और एसी वीडियो लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को जिरूर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल के माद्यम से आप सवी के बीच में कुछ ग्यान की भगती की और कभी कभी जो की और ग्यान वर्दक वीडियो प depths दण्यवाद जैसी राम रादे-् झाल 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 झाल